ये कल ठाना खतोली पुलिस को सूचना प्राप कोई कि एक व्यक्ती के पिता को धोके से एक मैला ने अपने घर बुलाया है चीनाई का कार्य करने के लिए और फिर उसके बाद में उनको वहां पे बंदक बना रखा है और उनको ये बताया जा रहा है कि आपके पिता का हमने अ परित कारवाई की गई और समझदारी के साथ पहले जो पिडित व्यक्ति था उसको रेस्क्यू किया गया और जो अक्यूज्ड थे तीन अक्यूज्ड इनको पुलिस द्वारा हिरासत में लिया गया इन तीनों से पूस्टाच की गई तो ये तथे निकलके सामने आया कि तीन अभियुक्त जो हैं इसमें एक का नाम जाकिर, एक का नाम तैमूर और एक जाकिर की पतनी जैनब ये तीनों लोग मिलके एक सेक्स्टोशन रेकेट चलाते हैं जिसमें ये भोले बाले लोगों को धोके से पहले अपने पास बुलाते हैं फिर उसके बाद में उनका अपति जन ही कुछ गटनाएं की है जो बाद में पूछता आज के दौरान प्रकाश में आया पुलिस द्वारा इस गंवीर परकरण में सुसंगत धाराओं में मुकदमा पंजिकरित किया गया और इन तीनों अभ्यूगतों को कानूनन तरीके से हिरासत में लेके इनको मानने लाने के स समक्स प्रस्तूत किया जा रहा है और मैं आप लोगों में माध्यम से पब्लिक से अपील करना चाहूंगा कि अगर इस तरह कोई अंजान आदमी आपको अगर वाट्सअप पे वीडियो कोल करता है या अगर आपको पहले बुला के और फिर अगर आपके साथ इस तरह की करता है और इसके माध्यम से अगर एक्स्टोशन करता है तो इसके खिलाफ जो लीगल एक्षिन है वो लिया जा सके इसलिए पब्लिक से में अपील करना चाहूंगा कि इस तरह कि अगर कहीं कोई वार्दात होती है तो उसको छिपाए ना बलकि पुलिस को रिपोर्ट करें पुलिस उसमें जो अधिक्तम खठोर कारवाई है वो अमल में लाएगी और इन लोगों इन खिलाफ हम कोशिश करेंगे कि इनकी जो जो भी इनोंने स्रेक्स्टोशन से प्रोपर्टीज कमाई होगी उसको भी गेंश्रेक्ट के तैत कुर्ख करें इसमें जब यह पकड़े हैं तो उसके बाद में कुछ ऐसे लोग अभी तक प्रकाश में आये हैं जो बताते हैं कि हाँ पहले भी उनके साथ पूरो में इस तरह की गटना की लेकिन अभी तक वो लोक लाज के चलते हैं उन्होंने कोई पुलिस को पहले तैरीर नहीं दी और अभी भी जो है उनका ये